Welcome to my channel teaching and stitching. आज की वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है उन लोगों के लिए जिनके पास इस तरह के फटे पुराने दुपट्टे हैं, तो आप उनको किस तरह से यूज़ कर सकती हैं। इसके साथ कि मैं आपके साथ जो है पहले भी वीडियो शेयर कर चुकी हूँ, वो पार्ट वन था। आज का जो वीडियो है वो पार्ट टू है, ठीक है। आपको वो वीडियो बहुत ही पसंद आई थी, इसलिए मैंने जो है सोचा कि आपके लिए पार्ट टू भी लेकर आऊँ ताकि आप अपने जो दुपट्टों के साथ कुछ अच्छा सा बना सकें। तो इस तरह से मैंने जो है नेट फैब्रिक में दुपट्टा ले लिया है, ठीक है। और इस तरह से हमने जो है कागज़ के ऊपर इसको पहले ड्रॉ कर लेना है। इस तरह से हैंड रखते हुए हमने जो है डेढ़ डेढ़ इंच का इसका जो है ज़्यादा मार्जिन लेते हुए इस तरह से कट कर लेंगे, ठीक है। इस तरह से कटिंग करने के बाद जो है हम इसके फैब्रिक के ऊपर इसकी रखते हुए कटिंग करेंगे, तो इससे जो है हमारी कटिंग बहुत ही अच्छी आएगी। इसलिए मैंने जो है आपको पहले कागज़ के ऊपर जो है इस तरह से ड्रॉ करके दिखा दिया है। अगर आप इजीली इस तरह से भी फैब्रिक के ऊपर कट कर सकती हैं तो आप फैब्रिक के ऊपर सीधा इसको कट कर लें, ठीक है। इस तरह से हमने जब कटिंग कर लेंगे इसकी, ठीक है, इसको अच्छी तरह से इस तरह से गुलाई दे देंगे। अब हमने क्या करना है, फैब्रिक को जो है इस तरह से डबल करके रख लेना है, ठीक है। ये देखिए इस तरह से डबल करके रख लिया। अब हमने जो जो कट किया था, हैंड जो इस तरह से ड्रॉ किया था, इसके ऊपर ऊपर हमने जो है इस तरह से हाफ हाफ इंच का मार्जिन और छोड़ते हुए इस तरह से इसकी जो है कटिंग कर लेंगे, ठीक है। डबल पार्ट हमने जो है कट कर लेना है। तकरीबन हमने जो है फोर पीसेस लेने हैं इस तरह से। तो जी इस तरह से हमने जो है कटिंग कर ली है। ये देखिए इस तरह से हमने जो है दो दो पीस लेते हुए इस तरह से कट कर लिया है। उम्मीद है आपको जो है वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, स्किप कर करके नहीं देखना। मैं आपको जो है बिल्कुल शॉर्ट में बता रही हूँ, आपने जो है फुल वॉच करना है वीडियो को, आपको जो है बहुत ही ज़्यादा वीडियो पसंद आने वाली है। तो जी इस तरह से अब हम इसको स्टिच कर लेंगे। यहाँ से स्टार्ट करेंगे, वहाँ से आपने स्टार्ट करते वक्त डेढ़ इंच या दो इंच का छोड़ लेना है, ठीक है। फिर आपने जो है सारे को स्टिच कर लेना है। इस तरह से हमने जो है दूसरे पार्ट को भी स्टिच करके मैं आपको जो है दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरह से हमने जो है स्टिच कर ली है। तो जी जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो पसंद आए तो आपने एक प्यारा सा लाइक करके जाना है, लाइक किए बगैर नहीं जाना। तो इस तरह से आपने क्या करना है कि ये देखिए इस तरह से हमने जो है इसको स्टिच लगा ली थी। अब हम इसको अंदर को फोल्ड कर लेंगे। तो जी इस तरह से मैं जो है आपको फोल्ड करके जो है इसकी सिलाई लगा कर आपको जो है रेडी करके दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरह से हमने जो है दोनों साइडों पर सिलाइयाँ लगा लेनी है। तो जी इस तरह से हमने जो है एक पार्ट को सिलाई लगा ली है। ये देखिए इस तरह से फोल्ड करते हुए, ठीक है। और दूसरे पार्ट को हमने जो है थोड़ी सी कटिंग कर ली है। जहाँ तक हमने इसको फोल्ड किया है इसको हमने वहाँ तक कटिंग कर ली, ठीक है। अब हमने क्या करना है कि इसको हमने जो है इस तरह से सीधा कर लेना है, ठीक है। अच्छी तरह से सीधा करते हुए किसी भी चीज़ की मदद से आपने जो है इसको इस तरह से अच्छी तरह से सीधा कर लेना है या फिर इसको प्रेस लगा लें, ठीक है। इससे क्या है फिनिशिंग आती है, ठीक है। फैब्रिक जो है आपका अच्छे से बैठ जाता है।
तो जी इस तरह से हमने जो है इसको सीधा कर लिया। अब हम क्या करेंगे कि इसका जो दूसरा पार्ट है उसको लेंगे, उसको भी अच्छी तरह से सीधा करके मैं आपको बताती हूँ। आपका बहुत ही ब्यूटीफुल Organizer बनकर रेडी होने वाला है। इसके साथ जो है आप हाथों की सफाई भी कर सकती हैं और अपने डिश वॉश भी कर सकती हैं बहुत ही ईजीली। इसका तरीका क्या है मैं आपको बताती हूँ। ये देखिए इस तरह से हमने जो है इसको अंदर को इस तरह से किसी भी चीज़ की मदद से अच्छी तरह से इसके अंदर डाल लेंगे इसको पहले, ठीक है। अच्छी तरह से सेट करके फिर मैं आपको बताती हूँ कि इसका इस्तेमाल आप किस तरह से कर सकती हैं। ये देखिए इस तरह से हमने जो है इसको अच्छी तरह से अंदर को डाल लिया। अब हम क्या करेंगे, इसकी जो है नोक उसको अभी अच्छी तरह से सेट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने जो है इसको अच्छी तरह से सेट कर लेना है। तो जी इस तरह से हमने जो है इसको अच्छी तरह से सेट कर लिया है। अब हम इसको क्या करेंगे कि इस तरह से आपने जो है एक इलास्टिक लेनी है, ठीक है। यहाँ पर आपने जो है इस तरह से एक इंच का छोड़ते हुए डबल इसको रख लिया, ठीक है। और फिर इसको हमने जो है इस तरह से सेफ्टी पिन की मदद से इसके अंदर से गुजार लेना है। ये देखिए इस तरह से हमने जो है इसको डाल के मैं आपको जो है रेडी करके दिखाती हूँ। तो जी इस तरह से हमने इसको जो है रेडी कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इस तरह से इसको पकड़ते हुए अच्छी तरह से यहाँ से पक्का कर लेंगे सुई धागे की मदद से। तो जी अगर आप चाहती हैं कि आप इसको सिलाई मशीन के ऊपर सिलाई करना चाहती हैं तो आप वहाँ पर भी इसको सिलाई कर सकती हैं इजीली। मैं आपको जस्ट आइडिया दे रही हूँ, आप इसको अच्छी तरह से पक्का करना चाहती हैं तो आप इसको सिलाई मशीन के ऊपर सिलाई कीजिएगा, ठीक है। तो जी इस तरह से हमने क्या करना है कि अब इस तरह से साबुन ले लेना है, ठीक है। बर्तन धोने वाला कोई भी आपने जो है इस तरह से साबुन लेते हुए इसके अंदर आपने जो है इस तरह से बारीक बारीक इसको कट कर लेना है, ठीक है। और फिर इसके अंदर जो है इस तरह से इसको हम डालेंगे ऊपर वाले पार्ट में, ठीक है। नीचे वाले पार्ट में आपने इसको नहीं डालना, फिर ये हमारे हाथ को टच करेगा, इसलिए आपने जो है इसको ऊपर वाले पार्ट में डालना है। ये देखिए इस तरह से, ठीक है। और अंदर वाले पार्ट में हमने जो है इस तरह से हैंड जो है अपना डालते हुए इस तरह से इसको पहन लेना है, ठीक है। तो जी इस तरह से आप जो है इजीली बर्तन धो सकती हैं। आपने करना क्या है कि इसके ऊपर अब हमने जो है हल्का सा पानी जो है डालेंगे, ठीक है। इससे हमारी जो है बहुत ही अच्छी झाग बन जाएगी। और इस तरह की जो डिशेज़ होती हैं उनको आप जो है इस तरह से धोएंगी तो बहुत ही सॉफ्ट नेट है ये, तो आपके जो है बर्तन वो भी जो है ख़राब नहीं होंगे और मिनटों में आपकी जो है सफाई हो जाएगी। तो आपने जो है इस तरह से इसको आइंदा से इस्तेमाल करना है। आपके जो है पुराने से पुराने दुपट्टे या कोई भी किसी भी किस्म की चीज़ हो आपने जो है फेंकनी नहीं है, तो आप इसको इस तरह से इस्तेमाल कर सकती हैं। अब आपने क्या करना है कि अगर आप इसको नहाते वक्त इस्तेमाल करेंगी तो वो भी बहुत ही अच्छा रहेगा। इस तरह से आपके जो है हाथों की सफाई बहुत ही अच्छी हो जाएगी। अगर आपको बच्चों को नहलाना है तो आप इस तरह से इसको ग्लव्स को पहनते हुए नहलाएँ। इसके बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं। इससे क्या होगा कि अगर आपके पास छोटे छोटे पीसेस हैं, बच जाते हैं साबुन के, तो वो आप जो है फेंक देती हैं, आप आइंदा से नहीं फेंकेंगी। आप उनको भी इस तरह से इस्तेमाल करते हुए इस तरह से अपने बच्चों को नहला सकती हैं। और अगर आपके हाथों से बार बार साबुन गिर जाता है तो वो भी नहीं गिरेगा इसकी वजह से। तो आप जो है ये तरीका ज़रूर आजमाइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आपने एक प्यारा सा लाइक ज़रूर करना है।
तो जी इस तरह से जब आप इसको इस्तेमाल कर लें, आपने क्या करना है कि इसको अच्छी तरह से वॉश करना है और सुखा के इसको आपने जो है रख लेना है। फिर आप जो है इसको अगली बार जो है निकाल कर इस्तेमाल करें, बहुत ही अच्छा रहेगा। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।